एवरीवन, Class 9th English की जो Question Bank आई है उसका सॉल्यूशन हम देख रहे हैं। अभी तक आपने इसके पहले के वीडियो में क्वेश्चन नंबर 1 और 2 देख लिए हैं जिसमें कि अनसीन पैसेज थे। क्वेश्चन नंबर 3 जो दिया हुआ है वो है नोट मेकिंग और टाइटल का। प्यारे बच्चों, आपको पता है कि टेंथ और ट्वेल्थ में तो बोर्ड एग्ज़ाम्स लिए गए, प्री बोर्ड एग्ज़ाम्स लिए गए हैं, लेकिन नाइन्थ और इलेवेंथ के स्टूडेंट्स को उनकी Question Bank को कंप्लीट करने के लिए कहा गया है। तो हम हर वीडियो में ये Question Bank को कंप्लीट करते चलेंगे। तो आज हम ले रहे हैं क्वेश्चन नंबर 3। इसमें दिया हुआ है एक पैसेज और जिसमें आपको इम्पोर्टेंट पॉइंट्स निकालने हैं और ये पूरा पैसेज में क्या टाइटल हो सकता है, इसका सब्जेक्ट क्या है, वो भी आपको देखना है। तो हम यहाँ पर कि जैसा कि देख रहे हैं कि इस पैसेज में बायोगैस के बारे में बताया गया है और ये किस चीज़ का मिक्सचर होती है वो बताया है। साथ ही ये भी बताया गया है कि इसकी क्या विशेषताएँ हैं और इसमें इसको कैसे बनाया जाता है। तो इसलिए हमने इसका यहाँ पर टाइटल लिखा है बायोगैस। फिर हमने ये लिया है पहले पॉइंट में कि बायोगैस किसका मिक्सचर है, मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन का। फिर, अ, हाइड्रोजन सल्फाइड का भी, अ, इन चार चीज़ों का मिक्सचर है। सेकंड में हमने लिया है इस बायोगैस फ्यूल की विशेषता जो कि है नॉन पॉल्यूटिंग, क्लीन और लो कॉस्ट। और तीसरा इसमें हमने लिया है कि बायोगैस किस चीज़ से बना हुआ होता है और वो है एनिमल वेस्ट और एग्रीकल्चर वेस्ट। तो इस तरह से इस पैसेज का जो है नोट्स तैयार हो जाता है। सेकेंड पैसेज हम देखते हैं तो ये है हमारे वेकेशन प्लान के बारे में और इसमें ये भी बताया गया है कि वेकेशन प्लान कैसा होना चाहिए और जब हम बनाते हैं तो कैसा होता है। तो इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए हमने इसका टाइटल लिखा है वेकेशन प्लान। और इसमें क्या चीज़ होनी चाहिए, तो ये, आ, इसमें बुकिंग और ये सब चीज़ें होनी चाहिए। लेकिन अगर जर्नी ऑन फुट अगर हम, अ, डिसाइड करते हैं तो उसके क्या फ़ायदे हैं, तो उसमें भी बताया गया कि ये अच्छी एक्सरसाइज है, इससे हम लोगों की जो, अ, जब हम पैदल चलते हैं तो लोगों की कल्चर, उनके फूड और उनकी लाइफ कैसी है ये पता करने को मिलता है। एक और इसमें तीसरा पॉइंट दिया हुआ था बीच हॉलीडे के बारे में। यदि आपका वेकेशन, अ, बीच पर बीतता है तो ये बहुत अच्छी बात है। इसमें आपको क्या करना चाहिए कि एक तो ये वैसे ही बड़ा फ़न है, फिट रखता है और इसके साथ ही ये सभी एज ग्रुप के लोगों के लिए अच्छा है, क्योंकि, अ, जो भी वहाँ पर स्विमिंग पूल्स वगैरह बने होते हैं तो वो वहाँ पर, अ, हर तरह के लोग जा सकते हैं, पूरा सेफ्टी का ध्यान भी रखा जाता है। अगला है question number four, formal letter. Formal letter में यहाँ पर पहला क्वेश्चन दिया गया था थ्री डेज लीव का, सिक लीव की एप्लीकेशन लिखनी है। चूँकि यहाँ पर कोई सब्जेक्ट नहीं दिया हुआ है इसलिए सब्जेक्ट नहीं, यहाँ पर कोई आपको नाम या स्कूल का नाम नहीं दिया है तो आप ये स्वतंत्र हैं, तो आप इस तरीके से अपने स्कूल का जो चाहें वहाँ नाम लिख सकते हैं, डेट भी जो चाहे ये बदल सकते हैं। इसके साथ ही ये चूँकि एप्लीकेशन फॉर सिक लीव है ये तो आपको लिखना ही है, और फिर लिखेंगे आप छोटी सी एप्लीकेशन है, इसमें भी चूँकि मैंने बताया जैसा कि इसमें नाम नहीं दिया है तो यहाँ पर भी नाम हमने अपनी मर्जी से दे दिया है। बहुत ही छोटी सी एप्लीकेशन है, आप आसानी से याद कर सकते हैं, लिखते लिखते ही आपको ये याद हो जाएगी। अगली जो एप्लीकेशन दी हुई है वो एप्लीकेशन है ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट की, लेकिन आप बच्चों यहाँ पर नाम दिया हुआ है अमित गुप्ता, स्कूल का नाम भी दिया हुआ है government higher secondary school Rewa, इसलिए आपको गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल और रीवा लिखना पड़ेगा। एप्लीकेशन किस चीज़ की है तो ये एप्लीकेशन है टीसी की, और ये भी बहुत सरल लिखी हुई है। और चूँकि जैसा कि इसमें यहाँ पर नाम दिया गया था अमित गुप्ता, इसलिए हमने यहाँ पर भी नाम लिखा है अमित गुप्ता। ठीक है, तो ये टीसी की बहुत ही शॉर्ट एप्लीकेशन है और आपको जल्दी से याद भी हो जाएगी। नेक्स्ट हम देखते हैं जो अगला क्वेश्चन है वो है फ़ी कंसेशन का, लेकिन यहाँ पर भी आपको नाम दिया गया है, आपका नाम बताया गया है निशी, आपके स्कूल का नाम लिखा गया है government girls higher secondary school Morena. तो आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि आपको ये government girls higher secondary school Morena लिखना है। फ़ी कंसेशन की एप्लीकेशन लिखी, चूँकि फ़ी कंसेशन उसे मिलेगा जो गरीब है, इसलिए आप लिखेंगे कि मेरे फादर गरीब हैं, वो फ़ीस पे नहीं कर सकते हैं और मुझे फ़ी कंसेशन दीजिए। लेकिन नाम आपको क्या लिखना है, निशी, जैसा कि आपको एप्लीकेशन में या क्वेश्चन में बताया गया है। अगला क्वेश्चन है इनफॉर्मल लेटर का। इनफॉर्मल लेटर में आप ध्यान रखिए, जैसे कि यहाँ पर भी एड्रेस दिया हुआ है आपका खुद का, तो अपना खुद का ही एड्रेस यहाँ लिखेंगे। कई बार मैंने देखा है बच्चों को बड़ा कन्फ्यूज़न होता है कि यहाँ पर तो हम उसका एड्रेस लिखना चाहिए जिसको हम भेज रहे हैं, नहीं, उसका एड्रेस तो हमने ऑलरेडी एनवेलप पे लिखा हुआ है। यहाँ पर हम अपना एड्रेस लिखते हैं ताकि करस्पॉन्डेंस में सुविधा हो। जो हमारा मित्र है या कोई भी जिसे हम लेटर लिख रहे हैं तो वो हमें जब पत्र का जवाब देगा तो इसके लिए हम अपना एड्रेस ऊपर लिख लेते हैं। तो आपको अपना एड्रेस वही लिखना है जो दिया है। आपका नाम दिया हुआ है राहुल, तो आप राहुल नाम भी नीचे लिखेंगे और आपको अपने फ्रेंड को इनवाइट करना है सिस्टर्स मैरिज के सेरेमनी के लिए। किसको बुलाना है? फ्रेंड को। और किसकी मैरिज है? सिस्टर्स मैरिज। तो चूँकि यहाँ सब्जेक्ट के अंदर नहीं आता है इसलिए, क्योंकि ये इनफॉर्मल लेटर, इसमें सब्जेक्ट नहीं आता, इसलिए आपको नीचे लिखते समय ध्यान रखना पड़ेगा कि सिस्टर्स मैरिज ही लिखनी है आपको।
और आपका नाम है राहुल, तो आप अपना नाम लिखेंगे राहुल। कई बार बच्चों क्या होता है कि सरनेम दे देते हैं कि आपका नाम है राहुल शर्मा, तो आप यहाँ पर शर्मा, वर्मा, वर्मा कुछ भी हो तो आपको नहीं लिखना है। ऐसे अगर फ्रेंड का भी सरनेम दिया हुआ है कि प्रत्यूष वर्मा है या कुछ है, तो वो भी आप नहीं लिखेंगे, क्योंकि ये इनफॉर्मल है, पूरा दोस्ती का लेटर है, उसमें क्या सरनेम लिखना, तो ना आप अपना लिखेंगे ना ही उसका लिखेंगे। बहुत ही सिंपल एप्लीकेशन लिखवाई है मैंने और आपको एक बार में ही याद हो जाएगी। अगला क्वेश्चन दिया गया है यू आर पवन मिश्रा। अब यहाँ पर आपको अपने यंगर ब्रदर की बर्थडे पार्टी में इनवाइट करना है। आपका नाम क्या है? पवन मिश्रा। ध्यान रखिए बच्चे, अब ये हम मिश्रा नहीं लिखेंगे, ठीक है ना। और आपके जो दोस्त का नाम दिया गया है वो लिखा गया है दीपक वर्मा, ये दिया गया है दीपक वर्मा, लेकिन आप यहाँ पर भी वर्मा नहीं लिखेंगे, आप क्या लिखेंगे? सिर्फ दीपक, ठीक है। तो आप दीपक लिखिए और अपना नाम भी सिर्फ पवन लिखिए। बहुत ही सिंपल सा लेटर लिखा है, तुरंत आप याद कर लेंगे। अगला क्वेश्चन दिया है, आ, ये दिया हुआ है आपका खुद का एड्रेस दिया है, तो ठीक है, आप इसको यहाँ पर लिख दीजिए। कभी कभार आपको कंफ्यूज करने के लिए दोनों के एड्रेस भी दे सकते हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि आपको अपना ही एड्रेस लिखना है और आपको अपने फादर को लेटर लिखना है, किस लिए कि आप उनसे पाँच सौ रुपये मंगाना चाहते हैं। तो आप अपने फादर को लेटर लिख दीजिए और माय डियर फादर या डैड ऐसा भी लिख सकते हैं और यहाँ पर अपना नाम लिख देंगे, योर्स लविंग करके नाम लिख दीजिए। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर एसे का। ये एसे तो चूँकि नाइन टेंथ में जनरली वंडर्स ऑफ साइंस का एसे बहुत इंपॉर्टेंट होता है, आप हमेशा तीन एसे ज़रूर याद करिए और ताकि आपको कोई रिस्क ना रहे। लेकिन चूँकि यहाँ पर हम तीन ऐसे ना कवर करते हुए एक जो सबसे अच्छे से आप आसानी से याद कर सकते हैं उसी ऐसे को लिया है, तो ये है वंडर्स ऑफ साइंस का ऐसे। आप वीडियो को पॉज करके इसे लिख भी सकते हैं, बहुत ही सिंपल है और ये हमने आठ पॉइंट का लिखा है और ये पाँच नंबर में आएगा, तो आप चाहें तो पाँच नंबर भी लिख सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें फिर कि वो थोड़े से बड़े हों। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर सिक्स्थ क्वेश्चन, यहाँ पर पिक्चर दी हुई है। ये पिक्चर मैंने यहाँ पर इंसर्ट नहीं की है, लेकिन आपके पास अगर Question Bank है तो आप देख सकते हैं कि वहाँ पर दिया हुआ है कि आप अपने आप को फिट और हेल्दी कैसे रखेंगे। तो जो पॉइंट्स उसमें दिए हैं हम उन्हीं को डिस्कस करेंगे। जनरली हम क्या करेंगे, कोई मैसेज टाइप से अगर पिक्चर दिया होगा तो हम उसमें वी शुड वी शुड करके ही लिखेंगे। तो हमको क्या करना चाहिए, we should not smoke, we should not use tobacco, we should get regular checkups, ठीक है। तो इस तरीके से, और वी शुड एक्सरसाइज रेगुलरली. तो आप वी शुड वी शुड करके भी इस तरीके के पैसेज को, इस तरीके की पैराग्राफ को लिख सकते हैं।
अगला हम देखते हैं पैराग्राफ, तो वो है इम्पोर्टेंस ऑफ ट्री के बारे में। तो ट्री के बारे में चूँकि उसमें दिया हुआ है कि फ्रूट्स दे रहे हैं, रिड्यूस करते हैं, जो भी चीज़ें दी हुई हैं, तो हम बस ये चीज़ें जो है लिख देंगे कि वो हमको क्या करते हैं, दे रिड्यूस, और इसलिए हमको क्या करना चाहिए कि एक चूँकि लास्ट में मैसेज भी दिया हुआ है इसलिए हम लिख देंगे कि we should plant a tree and save our earth. तीसरा जो दिया हुआ है वो है आपका पिकनिक के बारे में। उसमें एक पिक्चर दिया हुआ है जिसमें बच्चे सैंड हाउस बना रहे हैं। तो नेचुरली हम पिकनिक पे जाते हैं तो इस तरीके से आप लिख दीजिए कि मैं पिकनिक पर गया अपनी फैमिली के साथ, जो प्लेस था बहुत ही ब्यूटीफुल था, और चूँकि वहाँ पर पिक्चर में एक फ़ुटबॉल भी दिख रही है तो हम ये भी लिखेंगे कि हमने वहाँ पर फुटबॉल खेली और वो सैंड हाउस बना रहे हैं, तो इसलिए ये भी लिखेंगे कि मैन मेड सैंड हाउस। एक दो चीज़ें आप अपनी मर्ज़ी से भी लिख सकते हैं कि we took so many photos और वी एंजॉयड अ लॉट. इस तरीके से ये जो है आपके पैसेज जो पिक्चर कंपोजिशन है वो कंप्लीट होता है। तो यहाँ तक बच्चों हमने क्वेश्चन नंबर सिक्स तक पूरा कवर कर लिया है। वन और टू मेरे आप पहले वीडियो में देखिए और क्वेश्चन नंबर थ्री से लेकर क्वेश्चन नंबर सिक्स तक के क्वेश्चन जो कि है आपका राइटिंग सेक्शन वो हमने यहाँ पर कवर किया है। होप आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा और आप इन्हीं को याद करिए के अपना नाइन्थ क्लास का एग्ज़ाम दीजिए। Okay, thank you students.